दोस्तों, किसी ने आपको पूछा कि आपके कंप्यूटर के अंदर कौन सा मदरबोर्ड लगा हुआ है, कौन सा रैम लगा हुआ है, कौन सा CPU लगा हुआ है, कितने जीबी का Graphic card है और कौन कौन से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है, साथ ही में आपके कंप्यूटर में कौन कौन सी सर्विसेज रन हो रही है। तो आप सोचते बैठोगे कि यार इतनी सारी चीज़ें मैं कैसे बताऊं, कहाँ पे मिलेगी मुझे। सोचने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, मैं लेके आया हूँ ऐसे एक सॉफ्टवेयर की इंफॉर्मेशन जिसमें आपको ये सारी चीज़ें एक साथ एक जगह पर मिलेगी और जिन्हें आप कॉपी पेस्ट करके भी रख सकते हैं। जी हाँ, आपने पूरे सिस्टम का खुला चिट्ठा यानी कि पूरी सिस्टम की जानकारी एक जगह पे मिलेगी इस सॉफ्टवेयर के जरिए। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इंट्रो पार्ट में मैंने जिस सॉफ्टवेयर का आपके साथ जिक्र किया उसको मैं पहले एक सिस्टम के अंदर इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूं कैसे वो आपके कंप्यूटर में डाउनलोड होगा, इंस्टॉल होगा। उस सॉफ्टवेयर की लिंक मैं नीचे आपके लिए डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप सिंपली गूगल क्रोम पे आइए और वहां पे सर्च कीजिए पीसी ऑडिट। आपको यहाँ पे वेबसाइट मिलेगी जिस वेबसाइट के ऊपर ये फ्री पीसी ऑडिट का नया वर्जन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे डाउनलोड now button मिल जाएगा। आपको यहाँ से डाउनलोड करने में दिक्कत आ रही है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपके लिए दे रहा हूँ, वहाँ से आप उसे डाउनलोड डायरेक्टली कर सकते हैं उस सॉफ्टवेयर को, राइट। अब ये सॉफ्टवेयर 10-12 MB का है दोस्तों, इसमें ज़्यादा कुछ आपको मतलब डाउनलोडिंग के लिए ज़्यादा डेटा खर्च होने वाला नहीं है और 10-12 MB में आपकी पीसी की पूरी जानकारी आपको मिल रही है। यहाँ पे देखिए ये सॉफ्टवेयर यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। Free PC audit left bottom corner में आपको दिखाई दे रहा है। मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, इसे अलग सा इंस्टॉलेशन वगैरह नहीं है, ये डायरेक्टली रन हो जाता है। जब आप इसे रन कर लेते हो तो ये स्कैन कर लेता है अपने सिस्टम। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे ये स्कैन हो रहा है, स्कैनिंग कर दिया इसने अपने पूरे सिस्टम को और यहाँ पे कुछ आपके सामने आ रही सिस्टम की इंफॉर्मेशन। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्रीफ में कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे ब्लर रखी है क्योंकि वो कॉन्फिडेंशियल डेटा है। भाई कॉन्फिडेंशियल डेटा है, कॉन्फिडेंशियल डेटा को तो ब्लर रखना पड़ेगा, राइट, उसको सबके साथ शेयर करके तो नहीं चलेगा। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें ब्लर मिलेगी, लेकिन आपको दिखाई दे रहा है कि भाई मेरे सिस्टम का नाम आ रहा है, आईपी एड्रेस आ रहा है, CPU आएगा मेरे सिस्टम में, जैसे 11 जनरेशन का i5 का प्रोसेसर लगा हुआ है और वो कितने गीगाहर्ट्ज़ का है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके बाद OS यानी कि मेरे सिस्टम में कौन सी OS है, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सी है, then graphic card कौन सा लगा हुआ है वो भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, Graphic card कौन से कंपनी का है, सारी चीज़ें, और साथ ही में रैम कितनी जीबी है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। आप अगर नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे डिवाइस एंड ड्राइवर्स भी मिलेंगे। यहाँ पे मिलेगा अपने सिस्टम में कौन कौन से ड्राइव बने हैं और उसमें कितना डेटा भरा है, कितना खाली, ये भी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अगर आप स्क्रॉल करोगे यहाँ पे तो ये पता चल जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे सिस्टम पे क्लिक करते हो आप, यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक ऑप्शन सिस्टम करके, मैं जूम करके दिखाता हूँ। इस टैब में आपको पूरे के पूरे सिस्टम की जानकारी आपको मिलने वाली है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे होस्ट नेम है, आईपी एड्रेस है, यूजर नेम है, डिस्क्रिप्शन है। यहाँ पे भी कुछ चीज़ें मैंने ब्लर रखी है, again confidential, right, confidential data, तो यहाँ पे इसके लिए ब्लर रखी। लेकिन यहाँ पे आपकी सिस्टम की सारी चीज़ें मिलेगी, जैसे कि आपको ऑपरेटिंग सिस्टम आपने कौन सा इंस्टॉल किया उसकी प्रोडक्ट की भी मिलेगी, जो प्रोडक्ट की आप कॉपी करके रख सकते हैं इन फ्यूचर। अगर आप अपने कंप्यूटर को फॉर्मेट कर रहे हो तो उस प्रोडक्ट की को दोबारा डाल के आप रीएक्टिवेट कर सकते हैं आपके विंडोज़ को। तो ऐसी बहुत सारी जानकारी है जो यहाँ से आप देख सकते हैं। इसे स्क्रॉल करोगे तो नीचे आपको और ढेर सारी जानकारी मिल जाएगी, राइट। तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे मिल रही है जो कि आपको बस एक ही सॉफ्टवेयर के अंदर मिलने वाली है। उसके साथ साथ कौन कौन से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए हैं वो भी यहाँ पे आपको डिटेल में मिलेंगे। जैसे मैं ज़्यादातर Adobe Illustrator, InDesign, Photoshop ये सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ तो वो भी सॉफ्टवेयर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। मेरे जितने भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है वो सारे के सारे एक साथ एक जगह पर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और साथ ही में यहाँ पे प्रोसेस कौन कौन से बैकग्राउंड में प्रोसेस रन हो रहे हैं उन सभी का नाम यहाँ पे आ चुका है। तो इतनी सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको एक साथ एक जगह पे एक सॉफ्टवेयर में मिल रही है जिसका नाम है पीसी ऑडिट। इसे बस आपको डाउनलोड कर लेना है, रन कर लेना है, ये स्कैन कर लेता है अपने पीसी को, जिससे आपको आपकी पीसी की जानकारी हो जाती है कि भाई पीसी में क्या क्या है, या किसी भी सिस्टम की जानकारी लेनी है तो ये सॉफ्टवेयर आपके पास होना चाहिए। इसलिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए। और इसी के साथ डिस्क्रिप्शन में और एक लिंक है जहाँ पे ISO certified मेरे कोर्सेस है, जहाँ पे ISO certified courses आपको सीखने मिलेंगे घर बैठे बैठे। अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो एक बार मेरी वेबसाइट ज़रूर चेक कीजिए जहाँ पे आपको सर्टिफाइड कोर्सेस मिलेंगे दोस्तों, कम फीस में, ज़रूर चेक कीजिएगा। और ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। चैनल पे नए मेहमान हो तो हमेशा की तरह सब्सक्राइब करके और बेल आइकॉन पे क्लिक करके चले जाना। चले जाना मतलब दोबारा नेक्स्ट मंडे को शाम को 5 बजे मिलेंगे, क्योंकि एवरी मंडे शाम को 5 बजे मैं एक नया वीडियो complete technology चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ। अगर आपको पता नहीं तो फिर से बता देता हूँ, ये टाइम नोट डाउन कर लीजिएगा, राइट। तो फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.